तो अक्सर हम जब भी Business शुरू करने का सोचते हैं तो मार्केट में हम देखते हैं कि उसी Business में कुछ बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स हैं, बहुत बड़े बड़े नाम हैं जिनके पास अरबों रुपए हैं उस Business में इन्वेस्ट करने के लिए, तो उनके सामने हम कैसे survive करेंगे। तो आज हमारी जो स्टोरी है ये कुछ ऐसी ही है। हमारे पास एक स्टोरी है the smart taxi की और Dhruvam thaker की, जिन्होंने अपने आप को स्टैब्लिश किया ये बहुत बड़ी बड़ी जाइंट कंपनी जैसे कि Ola uber के सामने। और इस वीडियो के एंड तक आप ये चीज समझ जाएंगे कि हम अपना ब्रांड कैसे स्टैब्लिश कर सकते हैं, आप जिस भी इंडस्ट्री में हैं या जिस भी आप सेक्टर में आप अपना Business शुरू करना चाहते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हैं digitalOdd। तो आज हम बात करेंगे the smart taxi की और उनके founder Dhruvam thaker की, जिन्होंने सिर्फ एक टैक्सी से पूरे इंडिया में अपना ब्रांड कैसे स्टैब्लिश किया। तो आइए हम इसको शुरू से शुरू करते हैं। तो Dhruvam thaker, इनका जो बर्थ हुआ था वो जामनगर में हुआ था, गुजरात के, और इनकी जो शुरुआती पढ़ाई थी वो गुजराती मीडियम स्कूल से हुई थी। मतलब ये काफ़ी middle class, lower middle class के फैमिली के आसपास से थे। लेकिन इनका क्या था कि ये चाहते थे कि एक इंजीनियर बनने को। तो उसके बाद इन्होंने टेंथ का एग्जाम दिया, टेंथ के इनके रिजल्ट अच्छे रहे, लेकिन ट्वेल्थ में ये फेल हो गए जाके। तो साल खराब हो चुका था। तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं अपने टेंथ के जो मार्क्स है उसके अकॉर्डिंग मैं डिप्लोमा का कोर्स ज्वाइन कर लेता हूँ। तो Dhruvam thaker ने निरमा यूनिवर्सिटी से डिप्लोमा ज्वाइन किया मैकेनिकल में, और लेकिन वहां पे ये पढ़ाई में इतने अच्छे थे कि इन्होंने यूनिवर्सिटी में अपना सेकंड रैंक लेके आए। और साथ ही Dhruvam ने इसके बाद अपनी बीबीए की पढ़ाई पूरी की सिक्किम मणिपाल यूनिवर्सिटी से। तो इसके बाद Dhruvam अपनी जॉब ज्वाइन करते हैं एबीबी में। तो एबीबी में ये इन्वेंट्री, शेड्यूलिंग और प्रोडक्शन और रेवेन्यू रिपोर्टिंग, ये सारी चीज़ें ये देखा करते थे। तो 2008 से 13 के बीच में इन्होंने अपनी जॉब की एबीबी में, और इसके बाद इन्होंने इंडस टावर लिमिटेड ज्वाइन किया, जहाँ पे ये supply chain management, material planning और फॉरकास्टिंग, टीम मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें ये देखा करते थे। तो एबीबी में बैंगलोर में काम करते हुए इन्हें रेगुलर ट्रैवलिंग करनी होती थी। तो वहां पे इनको एक प्रॉब्लम आती थी कि ये जो भी टैक्सी या कैब बुक करते थे उसकी सर्विसेज अच्छी नहीं रहती थी। मतलब अगर हम देखें कि बाकी जो इंडस्ट्रीज है जैसे कि एयरलाइन हुआ, होटल इंडस्ट्री हुआ, बाकी सब जगह काफ़ी अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं, लेकिन अगर हम कार रेंटल और इन सब चीज़ों में बात करें तो ये Dhruvam हमेशा एक्सपीरियंस करते थे कि कुछ अच्छी सर्विसेज इंडिया में नहीं अवेलेबल है। तो इसके बाद ये अगली कंपनी अपनी अहमदाबाद में जब ज्वाइन करते हैं इंडस टावर लिमिटेड, वहां पे ये सोचते हैं कि क्यों ना हम इस इंडस्ट्री को चेंज करें। तो इसके बाद 2016 में Dhruvam सोचते हैं कि मैं अपनी जॉब से रिजाइन करता हूं और उसके बाद कुछ इसमें कुछ इनोवेटिव किया जाए, इस कैब इंडस्ट्री और जो ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री है इसमें कुछ अलग किया जाए ताकि लोगों को एक अलग सा फील मिल सके और लोगों को एक अच्छी hospitality का फैसिलिटी मिल सके कैब में भी नॉर्मली।
तो इन्होंने कुछ चीज़ें पॉइंट आउट करी, जैसे कि जो भी ड्राइवर होता था उसका काफ़ी रूड बिहेवियर होता था, मतलब जो ड्राइवर्स होते हैं बहुत अच्छे से बिहेव नहीं करते हैं, ये अच्छे से ट्रेंड नहीं होते हैं। अगली इन्होंने प्रॉब्लम देखी थी कि ये जो पिकअप करते हैं लोगों को वो काफ़ी लेट कर देते हैं, मतलब एक फॉर्मल टाइम टाइम प्रोसेस ये नहीं फॉलो करते हैं। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद Dhruvam कई बैंक्स के पास गए लोन लेने। इन्होंने सोचा कि मैं अपनी एक सर्विस स्टार्ट करता हूँ कार की। तो Dhruvam लोन लेने जाते हैं, लेकिन वहां पे इनको इनका आइडिया लोग कहते हैं कि इसमें कुछ नहीं हो सकता और इन्हें मना कर दिया जाता है लोन देने से भी। साथ ही ये कई इन्वेस्टर्स से भी मिलते हैं जो कि इनके आइडिया में कुछ भी सोचते हैं कि ये आइडिया अच्छा नहीं है, इसलिए इन्हें मना कर देते हैं, मतलब कहते हैं आपके आइडिया में कोई दम नहीं है। तो इसके बाद Dhruvam हार नहीं मानते हैं और ये सोच अपने फैमिली फ्रेंड सबसे ये बात करते हैं और करीब एक लाख पैंतालीस हजार के आसपास ये पैसे का जुगाड़ करते हैं और उसके बाद ये अपनी कंपनी शुरू करते हैं। तो जहां Dhruvam ने पहले सोचा था कि मुझे अच्छा लोन मिल जाएगा और उसके बाद मैं तीन चार कार्स खरीद लूंगा, तीन चार ड्राइवर्स रख लूंगा और हम मैं अपने घर में बैठ के मैं क्लाइंट्स को डील करूंगा सिर्फ और ड्राइवर्स कार चलाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाया। और जहां लोन भी डिसअप्रूव हो चुका है, इनके पास सिर्फ फिक्स अमाउंट था एक डेढ़ लाख के आसपास। तो इसके बाद Dhruvam क्या करते हैं, बीस पच्चीस हजार में अपना वेबसाइट बनवाते हैं और बेसिक चीजें अपने लिए अरेंज करते हैं और उसके बाद बाकी पैसों से ये अब एक कार डाउन पेमेंट पे बाय करते हैं। तो सितंबर 2016 में अब Dhruvam अपना कंपनी का लोगो प्रिपेयर करते हैं और उसके बाद अपनी सर्विसेज देना शुरू करते हैं और घर में पड़े हुए एक डाइनिंग टेबल से ये अपना Business शुरू करते हैं, जहां पे इनके पास एक लैपटॉप रहता है, एक वाईफाई का कनेक्शन रहता है। तो इनिशियल डेज में जब सर्विसेज देना होता था तो ये खुद एज ए ड्राइवर बन के जाते थे और ये लोगों को बेस्ट से बेस्ट hospitality फैसिलिटी दिया करते थे। तो Business कुछ यहां से इन्होंने अपना शुरू कर दिया था 2016 के सितंबर में। तो कंपनी शुरू करने के बाद अगर हम सब कुछ समअप करें तो Dhruvam अकेले ही सब कुछ मैनेज कर रहे थे, कंपनी का लोगो बनाने से लेके कंपनी की जो बेसिक मार्केटिंग होती है, मार्केटिंग में पोस्ट वगैरह प्रिपेयर करना, कॉल्स रिसीव करना क्लाइंट्स के, खुद से ही ड्राइविंग करना। तो Dhruvam as a one man army की तरह यहाँ पे वर्क कर रहे थे, अपनी पूरी the smart taxi को रेगुलेट कर रहे थे। सो अगर हम यहाँ पे इनका स्पेशली अगर हम टारगेट ऑडियंस समझे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इनके Business में, इनका टारगेट ऑडियंस है एलिट क्लास। मतलब हम जो नॉर्मल Ola uber में जो taxi देखते हैं, हम मिनिमम कार सर्विस का जो प्राइस होता है हम उस पर जाते हैं, बट इन्होंने यहाँ पे देखा कि हम प्राइस पे कंपीट नहीं कर सकते हैं Ola uber से, तो इन्होंने बेटर एक्सपीरियंस देने का सोचा। और जो चीज इन्होंने रियलाइज भी किया था जब ये बैंगलोर में ट्रेवल करते थे कि लोगों को एक्सपीरियंस अच्छा नहीं मिलता है और जो एलिट क्लास होते हैं, जो ऑफिस के लोग जो मीटिंग्स करने जाते हैं, वो थोड़ा ज्यादा पैसा देने के लिए भी रेडी होते हैं, बट उनको सर्विस अच्छी चाहिए।
तो Dhruvam का पूरा फोकस कस्टमर एक्सपीरियंस पे रहता है। तो अगर हम द smart taxi की आज की सर्विसेज की अगर हम बात करें तो ये अपने कैब में पूरी होटल जैसी सर्विसेज देते हैं। अगर हम बात करें कि जैसे कि लाइट स्नैक्स हो गया, बिस्किट्स हो गए प्रीमियम वाले, या फिर प्रीमियम चॉकलेट्स हो गई, या जूसेस और ड्रिंक्स हो गए, या अगर हम बात करें कि आपको बुके, फ्लावर्स ऐसा कुछ अपने मीटिंग के लिए चाहिए, कि सारा कुछ अवेलेबल करा देते हैं। या फिर आपको अगर वाईफाई चाहिए चाहिए, या फिर आपको अमेजॉन किंडल चाहिए, या फिर न्यूज़पेपर चाहिए, जो भी आपको चाहिए वो सारी चीज़ें ये अपने कैब के अंदर ही बुक करा देते हैं। मतलब अगर हम बात करें यहाँ पे आज के डेट में द smart taxi पूरी एक होटल की फैसिलिटी आपको एक कैब की जर्नी में दे रहा है, तो यही इनकी यूएसपी है। तो अहमदाबाद में अपने डाइनिंग टेबल से स्टार्ट किया हुआ ये Business the smart taxi का आज के डेट में ये 42 से ज़्यादा सिटीज़ में अपनी सर्विसेज दे रहे हैं लोगों को। जैसे कि अगर हम बात करें कि दिल्ली एनसीआर हुआ, जयपुर हुआ, या फिर अगर हम बात करें वाराणसी हुआ, या या पिलग्रिमेज सेंटर्स हुए, या फिर जितने भी अगर हम सिटी बात करें तो 42 से ज़्यादा सिटीज़ में आज की डेट में ये अवेलेबल हो चुके हैं। तो अगर हम इस तरह से देखें तो चार साल में ये 42 सिटीज़ में एक्सपेंड करना बहुत बड़ी चीज़ है। और अगर हम बात करें कि इनका फोकस सिर्फ कस्टमर एक्सपीरियंस पे है, और अगर हम इनके Business की बात करें तो ये स्टार्टिंग में इनके पास इनिशियल कुछ पैसे थे नहीं, तो ये पूरी तरह से बूट स्ट्रैप मॉडल पे चले। तो अगर हम बूट स्ट्रैप मॉडल की पहले भी कई बिजनेसेस में बात कर चुके हैं, अगर आपने zerodha का case study नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, वहां पे भी हमने बूट स्ट्रैप मॉडल की बात की है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके देख सकते हैं। तो अगर हम बात करें इनके Business में, ये अपने कॉल, ईमेल या फिर आप एसएमएस के थ्रू भी ये लोगों के ऑर्डर्स लिया करते हैं। और अगर हम बात करें ये ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ये फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, मतलब ये कहते हैं कि हम पाँच सेकंड में आपको हम आप कस्टमर केयर सर्विस से हमारे बात कर सकते हैं। तो इस तरह से ये लोगों के जितना पास हो, हो सके उतना ज़्यादा ये अप्रोच कर रहे हैं। तो जहां Ola, uber जैसी कंपनियां अपने ऐप के थ्रू रेगुलेट कर रही हैं, वहीं अगर हम इनको बात करें कि ये पर्सनल एक टच के साथ लोगों के साथ वर्क करना चाहते हैं। तो इनके Business में इस वजह से अगर हम बात करें कि कस्टमर जो है 86% से ज़्यादा रेफरल से आते हैं, मतलब एक पर्सन ने कभी ट्रेवल किया तो वो दूसरे को रेफर करेगा, क्योंकि ये इसी पे फोकस करते हैं कि वो कस्टमर पूरी तरह से डिलाइटेड होके जाए, जो कि अमेजॉन की मॉडल है। अगर हम अमेजॉन की बात करें तो अमेजॉन भी पूरी तरह से कस्टमर को डिलाइट करने में फोकस करता है कि कस्टमर खुश हो जाए, और सेम यही द the smart taxi भी एग्जैक्टली ये, ये भी इसी मॉडल पे वर्क करते हैं। तो अगर हम इनके business model की बात करें तो जहां ये कोई भी कार्स बाई नहीं करते हैं, ये इनका इन्वेंट्री खुद का नहीं है, ये कार्स खुद नहीं बाई करते हैं, ये लोगों के साथ पार्टनरशिप करते हैं डिफरेंट सिटीज में। लेकिन वहां पे भी इनका कई प्रोसेस है, क्योंकि इनको ट्रेन ड्राइवर्स चाहिए, तो उसमें ये कई कई तरह के इंटरव्यूज लेते हैं ड्राइवर्स के, और उसके बाद ये उन्हीं लोगों के साथ Business करते हैं जिनके एटलीस्ट पांच या उससे ज़्यादा कार हो, और वो दो साल कम से कम एटलीस्ट वो सर्विस दे चुके हों किसी कंपनी में या फिर किसी Business के साथ। तो इस तरह से इनका हायरिंग प्रोसेस थोड़ा स्ट्रिक्ट है।
क्योंकि इसी वजह से ये अपनी क्वालिटी मेंटेन कर पाते हैं। तो अगर हम इनका रेवेन्यू मॉडल की बात करें तो इनका रेवेन्यू का total 71 percent B to B business से आता है। तो अगर हम इसको समझें तो ये एग्जैक्टली Collaboration करते हैं, ऑफिसेज हुआ, बिजनेसेस हुआ, इन सब चीज़ों से। और उनकी जो मीटिंग्स होती हैं, मतलब कोई मीटिंग हुई, कोई ट्रिप हुई ऑफिस की, तो वो सारी चीज़ें ये अपने कैब के थ्रू उनको फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं, जहां से इनका 71% करीब रेवेन्यू आता है। और बाकी का 29% इनका बी टू सी आता है, मतलब कोई भी कस्टमर इनको डायरेक्ट बुक करे तो वहां से इनका रेवेन्यू आता है। और साथ ही अगर हम बात करें, अभी इन्होंने हाल में ही जैसे कि आपको कोई तीर्थ यात्रा हुआ पिलग्रिमेज सेंटर की, तो वहां पे एल्डर लोगों को काफी मतलब आराम से जाना होता है, तो ये उस सब टाइप की भी ये फैसिलिटीज अब प्रोवाइड करना इन्होंने चालू कर दिया। तो इनका 29% रेवेन्यू ये नॉर्मल कस्टमर जो इन्हें बुक करते हैं वहां से आता है। और साथ ही अगर हम बात करें कि कोविड के बाद ये काफ़ी ज़्यादा अपना सैनिटाइज्ड पूरा अब इनका कार वार होता है, तो ये कोविड के बाद ये काफ़ी ज़्यादा लोगों के सैनिटाइजेशन का ख्याल रखते हैं, जिससे इनको कस्टमर और ज़्यादा मिलने लगे हैं अभी ज़्यादा। तो अगर हम इनके लास्ट ईयर के रेवेन्यू की बात करें तो इनका जो लास्ट ईयर का टर्नओवर था वो करीब 60 लाख से ज़्यादा का था। तो अगर हम बात करें 2016 में इन्होंने ये कैब की सर्विसेज स्टार्ट करी और अभी ये बी टू बी और बी टू सी दोनों तरफ से ऑपरेट कर रहे हैं, तो ये काफ़ी अच्छा इनका रेवेन्यू अगर हम देख सकते हैं इन फ्यूचर आने वाले टाइम में भी। तो यहाँ पे अगर हम एक और इंपॉर्टेंट चीज इनके बिजनेस में समझेंगे तो इनके जो फाउंडर हैं Dhruvam thaker, ये खुद मतलब महीने में 2 3 4 ये राइड ये खुद कस्टमर को देते हैं, मतलब एज ए ड्राइवर बन के जाते हैं और देखते हैं कि कस्टमर को क्या इशू आ रहा है और उसे ये रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं। और अगर हम बात करें कि ये मंथ में बहुत सारे कॉल्स ये खुद लेते हैं अपने कस्टमर का, कस्टमर की क्वेरीज ये खुद देखते हैं, मतलब एग्जैक्टली बिजनेस में ग्रोथ तभी आता है जब फाउंडर खुद अटैच हो अपनी सर्विसेज में। तो ये इस तरह से एक कोई भी एक फाउंडेशन अगर ग्रो होना चाहती है तो वो उसके लिए यही है कि उनका जो फाउंडर है वो काफी ज्यादा अपने बिजनेस से कनेक्टेड हो। तो इस business model से हम एक चीज समझ सकते हैं कि अगर हम बात करें कि Ola uber ये बहुत बड़ी जाइंट कंपनीज हैं, तो इनके सामने तो ये कंपीट नहीं कर सकते थे क्योंकि उनके पास बहुत सारे पैसे हैं मार्केटिंग के लिए। लेकिन इन्होंने अपने कस्टमर के एक्सपीरियंस पे फोकस किया कि कस्टमर अगर डिलाइटेड होकर जाएगा तो वो अपने घर में आसपास ये 2-4 लोगों को जरूर बताएगा। तो उस तरह से आज इनका 4 साल में बिजनेस ये 42 सिटीज से ज्यादा में एक्सपेंड हो चुके हैं। और साथ ही इन्होंने प्राइस पे कभी भी फोकस नहीं किया, मतलब इन्हें पता है कि हमारे जो कस्टमर हैं वो प्रीमियम है, वो कितना भी प्राइस वो कुछ थोड़ा एक्स्ट्रा भी दे सकते हैं, बट उनको सर्विस अच्छी चाहिए, तो इन्होंने सर्विस पे टोटल फोकस किया। तो अगर हम इस तरह से देखें तो आप भी जिस भी सेक्टर में हैं उस सेक्टर में आप अगर सर्विस अच्छी करें तो आप बड़ी कंपनी से भी आप कंपीट कर सकते हैं और आप उनसे आगे भी निकल सकते हैं। तो इस business model से हम ये चीज तो एग्जैक्टली सीख सकते हैं कि आप क्या स्पेशलिटी अपनी अलग दें जो कि आप किसी भी सेक्टर में आप कंपीट कर सकेंगे मार्केट में।
तो अगर हम इनके रेवेन्यू शेयरिंग की बात करें, इनके और इनके जो पार्टनर बिजनेसेस होते हैं, तो अगर किसी कस्टमर ने हंड्रेड रुपीज़ दिया तो जो भी इन्होंने इनके पार्टनर हैं जिसका कैब है तो उसको ये 80 टू 85 परसेंट ये रेवेन्यू शेयर करते हैं, और जो बाकी का जो 15 से 20 परसेंट के आसपास है वो रेवेन्यू the smart taxi रखती है। तो इस तरह से ये Business में ग्रो हो रहे हैं। तो अगर हम इनके फ्यूचर विजन की बात करें तो 2025 तक ये कस्टमर एक्सपीरियंस में इंडिया के ये टॉप कंपनीज में आना चाहते हैं, मतलब ये नंबर वन होना चाहते हैं। तो इस तरह से आज इनका ये business model खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट ऑप्शन में लिख के जरूर पूछ सकते हैं।